जय श्री कल्कि, जय सिया राम, जय हनुमान। आने वाला समय एक बहुत बड़ा भूचाल लाने वाला है। ये ऐसा भूचाल होगा जिसके बारे में आगे मैं बतलाऊंगी, लेकिन ये डराने के लिए नहीं है, बल्कि सावधान करने के लिए है। आज का समय ऐसा है जब इंसान भविष्यवाणियों को सुनकर डर रहा है। आज हर कोई अपने आप को सेफ करना चाहता है, लेकिन आज का समय ऐसा समय है जब सिर्फ और सिर्फ भगवान की भक्ति ही इंसान को सही तरीके से सुरक्षित रख सकती है। उनकी भक्ति के बिना नहीं है हमारा गुजारा। और इसलिए आज के समय में जब जो इस Kalyug के महानायक हैं, यानी Kalki Avatar, जो है श्री हरि के दसवें और आखिरी अवतार, दिखला रहे हैं अपना कमाल, लेकिन उनका कमाल दिखलाने का जो तरीका है वो टोटली डिफरेंट है। वो भी है एक ऐसे जादूगर, जब जादू की छड़ी घुमाते हैं तब कौन सा नया जादू वो दिखलाए लोगों को, ये लोग भी भौचक्के हो जाते हैं। आज के समय में अन्याय का पेड़ बहुत अधिक फल फूल रहा है, जल्दी वो आंधी तूफान से भी गिरता नहीं है, लेकिन अन्याय के पेड़ को गिराने के लिए ही जब कल्कि का प्रहार होता है तब उसे गिरना ही पड़ता है। जो अन्याय रूपी प्रहार, जो अन्याय रूपी पेड़ नहीं गिरता है आंधी तूफान में, वो कल्कि के प्रहार से एक झटके में धाराशायी होकर जमीन पर धूल चाटने को मजबूर हो जाता है। तो मैं बात जो कर रही हूँ कि आने वाले समय में एक ऐसा भूचाल, क्या वो होगा प्राकृतिक आपदा? क्या मैं प्राकृतिक आपदा की बात कर रही हूँ या उस भूचाल का स्वरूप होगा कुछ और? आज दो इंसिडेंट ऐसे हैं जो हर न्यूज़ चैनल कवर कर रहा है। एक पेपर लीक मामला, जहां पर न्याय नहीं किया गया और अन्याय के चलते ऐसे लोगों को चूज कर लिया गया, पुलिस में भर्ती करवा दी गई जो कि उसके काबिल ही नहीं थे, योग्य ही नहीं थे, और जिन्होंने मेहनत की उनको रिजेक्शन का मुंह देखना पड़ा। तो जब भ-, भगवान कल्कि है धरा पर, कैसे हो उनके साथ, उनके सामने किसी और के साथ अन्याय?
कैसे भला वो होने दे? अपने भक्तों के साथ अन्याय कैसे भला वो सहन करेंगे? प्योर सोल्स के साथ इनजस्टिस। हमेशा मैं अपने वीडियो में कहती हूँ कि जो प्योर सोल्स होंगे, जो हार्ड वर्किंग होंगे, जो ऑनेस्ट होंगे, जो सही रास्ते पर चलेंगे, जो धर्म के रास्ते पर चलेंगे, न्याय उनके साथ होगा, समय लगेगा, क्योंकि कल्कि अवतार धरा पर आकर समय के चक्रव्यूह में वो भी फंसे हुए हैं। यानी इस धरती के नियमों का पालन करते हुए यथा समय उनका यथा कार्य होता है, तब तक हमें इंतज़ार करना पड़ता है और बहुत लोग ईश्वर की भक्ति करना छोड़ देते हैं, लेकिन गलत मत छोड़िए। कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में कल्कि देव का न्याय जब हमारे सामने आता है तो हम भी नतमस्तक होने के लिए मजबूर हो जाते हैं। जब पेपर लीक मामला आया, उसमें भी आप लोगों ने न्यूज़ में देखा होगा, जो टॉपर था नरेश बिश्नोई, 2021 एसआई पेपर लीक मामला जब वो सामने आया, उस समय वो टॉपर रहा था, आज वो टॉपर नहीं रहा। आज उससे छीन ली गई नौकरी जो उसने घोटाले करके, पैसे खिलाकर, डमी कैंडिडेट के द्वारा झूठ बोलकर उसने किया। आज जब खुलासा हुआ तो उसकी नौकरी तो गई, पैसे भी डूब गए और उसकी इज्जत की किरकिरी भी हो गई। लेकिन आज मैं उसकी बात नहीं करूंगी, ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया, न्याय की बात मैं कर रही हूँ। इसके लिए मैं जो भूचाल आने वाला है उसकी बात मैं कर रही हूँ। आज लोग इलेक्शन के माहौल में जोड़ तोड़ की राजनीति कर रहे हैं और अपराधियों को बचाने में लगे हुए हैं और अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करते हुए हाईकोर्ट के आदेश का पालन भी नहीं कर रहे हैं। देखिए उनकी ताकत और कितना अहंकार, इतना अहंकार कि हाईकोर्ट के आदेश का पालन भी नहीं करना है। सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, फिर से हाईकोर्ट ने आदेश दिया, किसको? शाहजहां शेख को, कि आप उनको हैंडओवर करो सीबीआई को। नहीं करी ममता बनर्जी, नहीं मानी। और आज भी जब सवा चार बजे, आज कौन सी डेट है, सिक्स मार्च 2024, आज भी उनको टाइम दिया गया सवा चार का, सीबीआई को हैंडओवर कर दो, आप पुलिस कस्टडी से उनको बाहर निकाल दो और सीबीआई को हैंडओवर करो। नहीं, पुलिस भी बिकी हुई, ममता बनर्जी नहीं चाहती है क्योंकि उनको आने वाले इलेक्शन में अपना वोट बैंक चमकाना है।
अब आने वाले समय में ऐसे लोगों के ऊपर भूचाल की आंधी जो होगी वो ऐसे गरजेगी, ऐसे बरसेगी कि लोग भी मुंह ताकते रह जाएंगे और देखेंगे कि वास्तव में कल्कि देव का न्याय किस प्रकार लोगों को पूरी तरह से नष्ट कर देता है। और साथ में आज बहुत सारे लोग हिंदू धर्म के खिलाफ जाकर बातें कर रहे हैं। कल ही तमिलनाडु से एक नेता ने, डीएमके के एक नेता ने श्री राम के बारे में बहुत ही अपशब्द कहे। क्या श्री राम का अपमान सहेंगे Kalki Avatar? क्या देवी देवताओं का अपमान करना सही बात है? क्या हिंदू धर्म और देवी देवता गण सहन करते रहेंगे? नहीं, कदापि नहीं। अब जो समय आएगा, जो मैंने कहा भूचाल लेकर आने वाले हैं Kalki Avatar, और ये भूचाल रूपी अस्त्र से उन पर होगा प्रहार जिन्होंने कि आज तक बहुत ही गलत कार्य किए। पहली बात। दूसरी बात, इन जब भी भूचाल आता है तो उसमें क्या होता है, सभी लोगों पर उस पर असर पड़ता है, जो अच्छे लोग हैं, जो बुरे लोग हैं। लेकिन मैंने हमेशा कहा कि अच्छे लोग बचा लिए जाएंगे। लेकिन ये भूचाल क्या प्राकृतिक आपदा के रूप में होगी? नहीं, ये इंसानी भूचाल होगी। अब आप कहेंगे इंसानी भूचाल तो आपने आज तक सुना नहीं। जी हाँ, इंसान लेकर आएगा, वो तांडव मचाएगा, क्योंकि आने वाले समय में इलेक्शन है, तो इलेक्शन के पहले तो है ही, लेकिन इलेक्शन के बाद जब एनडीए की सरकार जीत जाएगी तब उनके खिलाफ जो लोग हैं उन्हें ये बात डाइजेस्ट नहीं होगी, और जब डाइजेस्ट नहीं होगी तो वो करेंगे कुछ ऐसा कि मच जाएगा तांडव, और जब तांडव मचेगा तब Kalki Avatar का प्रहार ऐसे लोगों पर इस कदर बरसेगा कि आप भी देखेंगे और कहेंगे सच में ये है ही एक ऐसा भूचाल जैसा आज तक कभी नहीं देखा गया। यानी अब तक के समय में ये सबसे बड़ी, आप इसको कह लीजिए, सबसे, आप जो वर्ड इसको देना चाहें, अब अपने वीडियो में बहुत कुछ खुलकर मैं नहीं बता सकती क्योंकि मैं भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हूँ, लेकिन होगा कुछ ऐसा जो सबको डालेगा बहुत ही आश्चर्यजनक अवस्था में, बहुत लोगों को अचंभित करेगा और सब लोग कहेंगे ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। लेकिन वो समय इलेक्शन के पहले भी हो सकता है, लेकिन वो जोर पकड़ेगा इलेक्शन के बाद।
कारण क्या, मैंने आपको क्लियर कट बताया। लेकिन जब धरती डोलेगी, जब भूचाल आएगा और वो भी इंसानों के द्वारा, जब असुर तांडव मचाएंगे, तो क्या कल्कि अवतार चुपचाप बैठेंगे? बिल्कुल नहीं। अपने भक्तों को तो वो हर हाल में बचलाए, बचाएंगे, क्योंकि उनके भक्त जो हैं वो प्योर सोल्स हैं, तो प्योर सोल्स की बलि तो नहीं चढ़ेगी। लेकिन जिन लोगों ने गलत कार्य किया और गलत ढंग से वो अपनी ताकत का इस्तेमाल करके भूचाल लेकर आएंगे, तांडव मचाएंगे, उस भूचाल के सहभागी होंगे, उनमें जब इंसानी भूचाल आएगी तब कल्कि अवतार का प्रहार किस प्रकार होता है कि आने वाले समय में खुद आप अपनी आंखों से देखेंगे। Thank you very much for watching my video.